हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान चिकित्सा विभाग की तरफ से आप सभी के लिए यूटीबी भर्ती की नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। इसके अंदर कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किन-किन राज्य के कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, साथ में आपकी क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, साथ ही आपकी क्या सैलरी होनी चाहिए और साथ ही आप इस फॉर्म को कैसे फिल करेंगे। आज के इस वीडियो में पूरी संपूर्ण जानकारी हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहते हैं दोस्तों, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा क्योंकि बाकी कैंडिडेटों को भी इसके बारे में पता चल सके। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पर जो राजस्थान सरकार द्वारा यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है, यहाँ पर कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी भरतपुर जिले से यहाँ पर जो है भरतपुर राज्य से यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है और यह बीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को यह जो है जो विज्ञापन जारी किया गया है। इस विज्ञापन पर देख सकते हैं कि यूटीबी भर्ती यहाँ पर क्यों निकाली जा रही है, इसके बारे में यहाँ पर आप बताया गया है, इसे आप पढ़ लीजिएगा, यहाँ पर आपको पता भी होगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि क्रम संख्या एक या दो पद निकाले गए हैं। पदों के नाम यहाँ पर देख सकते हैं कि कोविड हेल्थ कंसल्टेशन की पद निकाले गए हैं, जिसमें कि पैंतीस पद हैं। यहाँ पर जो उनकी न्यूनतम आयु है, यहाँ पर एम बी बी एस होनी चाहिए और साथ ही राजस्थान मेडिकल काउंसलर से आपके यहाँ पर पंजी पंजीकरण भी होनी चाहिए। और साथ ही यहाँ पर दोस्तों दूसरी जो पोस्ट निकाली गई है, यहाँ पर कोविड सहायक, यहाँ पर कोविड कोविड सहायक से यहाँ पर स्वास्थ्य सहायक निकाली गई है, जिसमें कि अंदर यहाँ पर देख सकते हैं कि ग्राम पंचायत के लिए यहाँ पर एक पद है, यहाँ पर पीसीएच के लिए दो पद हैं, यहाँ पर सी सी एच के लिए यहाँ पर दो पद, तीन पद निकाले गए हैं और यहाँ पर शहर, यहाँ पर शहर क्षेत्र में यहाँ पर और वार्ड हेतु दो दो पद निकाले गए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि शहर क्षेत्र के लिए दो पद और यहाँ वार्ड हेतु दो पद निकाले गए हैं। लगभग यहाँ से 600 से 700 यहाँ पर आप सभी के लिए पोस्ट हो जाएंगे, क्योंकि एक राज्य में काफ़ी सारे वार्ड होते हैं, तो इसको लेकर 600-700 यहाँ पर जो है आपके पद हो जाएंगे। यहाँ पर जो आपकी जो नियुक्ति मांगी गई है, यहाँ पर नर्सिंग ग्रेड मांगी गई है, साथ में आपकी GNM एवं यहाँ पर आरएस में पंजीकरण यहाँ पर जो है आपकी अवसर अनिवार्य है। यहाँ पर दोस्तों जो आपकी यहाँ पर डॉक्टर की पद के लिए यहाँ पर आपको उनचालीस हज़ार तीन सौ रुपये प्रति माह मिलेगा। और साथ ही यहाँ पर जो आपकी कोविड सहायक है, जो कोविड सहायक, कोविड स्वास्थ्य सहायक है, उनको यहाँ पर सात हज़ार नौ सौ मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि ग्रामीण और शहरी क्षेत्र के यहाँ पर जो निवासी हैं उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी। अगर यहाँ पर सीट खाली रहती है तब अन्य कैंडिडेटों के लिए फिर से इसे विज्ञापन को जारी किया जाएगा। यहाँ पर कार्य क्या है, यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों पद के लिए यहाँ पर जो है आपको जन जन गांव गांव संक्रमण रोकने के लिए यहाँ पर घर घर जाकर जो है यहाँ पर घर घर जाकर जो है यहाँ पर आप सभी को इस चीज़ के बारे में अवगत करानी है और इसकी आपकी जो है बेहतर रोकने के लिए आपको जगह जगहों पर आपके लिए इसके लिए यहाँ पर आपको काम करना होगा और इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देनी होगी।
यहाँ पर देनी होगी। यही आपकी काम रहेगी। साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं कि जो कैंडिडेट इच्छित हैं, जो कैंडिडेट इस फॉर्म को भरना चाहते हैं, वो इक्कीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर Bharatpur dot Rajasthan dot G O V dot in पर भरतपुर पर यहाँ पर इसकी फॉर्म भराई जाएगी, जो गूगल लिंक एक्टिवेट होगी। यहाँ पर पच्चीस पर यहाँ पर जो है गूगल लिंक एक्टिवेट होगी और गूगल लिंक कब एक्टिवेट होगी वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ छः बजे से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर जो अंतिम तिथि रखी गई है वो पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक शाम छः बजे तक और शाम के छः बजे ही इसकी गूगल फॉर्म लिंक एक्टिवेट होगी। अगर दोस्तों शाम छः बजे मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर और फेसबुक पेज पर इसके बारे में अपडेट कर दूंगा, आप वहाँ से ज्वाइन हो जाइएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर गूगल फॉर्म में अपने आवेदन फॉर्म भरने हैं। यहाँ पर आपके दस्तावेजों को प्रतिलिपि कार्यालय में आवश्यकता आने की जरूरत नहीं है, सिर्फ गूगल फॉर्म आपको भरना है। जब आपकी शॉर्ट लिस्टेड कर दी जाएगी तब आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ बुलाया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि पदों में वृद्धि हो सकती है। यहाँ पर जो है चयन समिति द्वारा की जा सकती है। यहाँ पर जो आपकी जो चयन समिति है वही जो सी एच ओ में जो आपकी चयन समिति करेगी। यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ और देख सकते हैं कि जो जिन अभ्यर्थी ने हाल ही में यहाँ पर यू टी बी बेस्ड चिकित्सा या GNM के पदों के लिए आवेदन किया था, उन्हें पुनः आवेदन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। उनकी पुनः यहाँ पर करने आवेदन रखते के लिए यहाँ पर जो है उन सभी के आवेदनों को दोबारा ही एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। यानी कि दोस्तों जो ANM में, GNM में या डॉक्टर के लिए उन्होंने यहाँ पर जो फॉर्म भरे थे भरतपुर के अंदर, अगर उसके अंदर उनकी सिलेक्शन नहीं हो पाती है तो यहाँ पर दोस्तों उन सभी कैंडिडेटों को इसके अंदर जो है अपने आप ही जो है इनके फॉर्म को सबमिट कर लिया जाएगा। सबमिट करने के बाद जो दोस्तों अगर उसके अंदर शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो यहाँ पर आपको उसके बारे में मेल के बारे में मैसेज आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि जो चयनित जो अभ्यर्थी हैं दस्तावेज हेतु जो है उपस्थिति होने के का हो, हो होगी उनकी सूची जो है Bharatpur dot government dot in पर जो है आपको पता चल जाएगा। अट्ठाईस पाँच दो हज़ार इक्कीस को आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। और साथ ही दस्तावेजों के लिए आपकी उनतीस पाँच को लिए यहाँ पर जो है कोविड हेल्थ कंसल्टेशन के लिए उनतीस तारीख को और कोविड स्वास्थ्य सहायक के लिए यहाँ पर तीस तारीख को आपको बुलाया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों यही अपडेट आ रही थी जो मैंने आपको बता दिया। उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। अगर फिर भी आपको किसी तरह का कन्फ्यूज़न है तो पूछ सकते हैं। और शाम को पाँच बजे आपको गूगल फॉर्म लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम पर, फेसबुक पेज पर आपको मिल जाएगा, आप ज्वाइन हो जाइएगा। अगर फिर भी आपको किसी तरह कोई भी समस्या है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, हमारे तरफ से आपकी पूरी सहायता की जाएगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।